हाई फ्रेंड्स, 498-A का केस तीन साल की अवधी से उपर होने पर दर्ज नहीं होगा, इसकी सिकायत पुलिस नहीं लेगी या फिर कोट में क्रिमिनल केस नहीं दिये जा सकते साथ ही साथ ये टाइम बाड है, इसको बोलते हैं 468 सेक्षन CRPC जिसके तहत 498-A केस को तीन साल की अवधी से जादा वक्त में फाइल करने पर की सुनवाई नहीं होगी, अगर ऐसे मामले दर्ज कर दिये गए हैं तो हाई कोट इनको क्वेस्ट कर देगी यानि खत्म कर देगी दोस्तों बहुत important judgment है Supreme Court का, मैं आपको बताऊं कि इस judgment के तहत Supreme Court कैसे Supreme है, इसका एहसास भी आपको होगा कमलेस कालरा और सिल्पिका कालरा और अदर्ज की अपील Supreme Court तक पहुँचती है, पतनी ने भी अपील फाइल की है कि उनके 498 सेक्षन को हाई कोट ने क्वेस्ट कर दिया और इस तरीके से husband भी Supreme Court पहुँचते हैं, उनकी मदर पहुँचती है Supreme Court की 406 Criminal Breach of Trust यानि वो दहेज के सामान या जो स्त्रीधन है, उनको husband की मा ने अपने पास रखा हुआ है, इन लोगों ने वापस नहीं किया है, इस सेक्षन को हाई कोट ने खत्म करने से मना कर दिया, वही हाई कोट का ये निरने था कि 498 A का केस 3 साल से जादा के वक्त में नहीं चल सकता, अगर wife के साथ कोट में या पुलिस में अपनी सिकायत देनी होगी, दोस्तों दो साल तक ये कपल साथ रहे साधी के वक्त और उसके बाद उसके पस्चात husband ने डिवोस का केस फाइल कर दिया, तीन साल तक wife ने इस डिवोस के केस को कंटेस्ट किया, फाइट किया और उसके बाद उसने 498 A क की FIR दर्ज कराई, इस FIR को पुलिस ने दर्ज करते हुए 406 यानि Criminal Breach of Trust का सेक्षन भी इसमें जोड दिया गया, दोस्तों ये मामला पहुंचा, हाइट कोट husband ने quessing petition फाइल की, कि ये गलत केस है, 498 A का केस तीन साल की अवधी के बाद दर्ज किया गया है, तो मुंबई आई कोट ने अपने निरने में बोला कि 498 A केस क्वेस्ट किया जाता है, लेकिन 406 जो Criminal Breach of Trust है, जो इस्तरीधन है, वो चुकी continuing offense है, आपने सामान रखा हुआ है, इसलिए वो अपराद continue है, उसमें तीन साल का जो समय factor है, वो काम नहीं करेगा, और वो अपराद continue है, कि खि Mother-in-Law Supreme Court पहुंचती है, वाइफ वो भी Supreme Court पहुंचती है, कि 498 A के सेक्षन को नहीं हटाना चाहिए था High Court को, 406 के खिलाफ Mother और Husband ये दोनों पहुंचते हैं Supreme Court, Supreme Court ने बड़ा अधुद निरने दिया दोस्तों, उसने कहा कि 406 में डिमांड बहुत जरूरी है, कि इस्तरी धन है, तो आपने एंट्रस्टमेंट में, विश्वास में उनको वो इस्तरी धन दिया है, तो अब अगर आपके डिमांड करने मांगने पे भी वो वापस नहीं करते, तभी ये अपराद बनता है, और पत्नी ने अपने किसी भी सिकायत में ये नहीं लिखा कि उन्होंने उ सैक्सन एड कर दिया जाए, ऐसा नहीं है, आपको मांग करनी पड़ेगी और मांगने के बाद अगर वो सामान वापस नहीं करते, तो 406 का सैक्सन आईपी शी का बनेगा, सुप्रिम कोट ने यह भी कहा कि हस्बेंड ने कुछ सामान थाने में दर्जमा करा दिये हैं, वाइ लिस्ट को काफी अंतराल में समय के सीमा से बाहर फाइल किया गया है, इन चीजों को भी सुप्रिम कोट ने देखा, इस तरीके से उन्हों ने कहा 406 भी नहीं बनता, 498 एको मुंबई हाई कोट ने पहले ही खत्म कर दिया था, जिसके खिलाफ वाइफ सुप्रिम कोट पहु सुप्रिम कोट ने कहा कि ये 406 का सेक्षन भी नहीं बनता, ये बहुत important case है दोस्तों, सुप्रिम कोट ने इसमें बहुत ही unique judgment पास किया है, husband और उनकी family members के पक्च में, सुप्रिम कोट ने कहा दोस्तों कि साफ परतीत होता है, कि पतनी द्वारा ऐसी criminal complaint फाइल करना एक pressure tactics है जिसको use करते हुँ वो दवाव बनाना चाहती है, इसमें सच्चाई नहीं है, ये पूरी तरह quest होना चाहिए, यानि 498A ही नहीं 406 स्त्रीधन criminal breach of trust के section भी खत्म होने चाहिए, पतनी ने अपनी FIR में कहीं भी ये जिक्र नहीं किया है, कि ये सामान उनके पास दिये गए और उन्होंने इसकी मांग की, वापसी की मांग की और उन्होंने नहीं लोटाया, इस वजह से ये section नहीं बनता और पूरी तरह Supreme Court ने इस मामले को खत्म कर दिया, quest कर दिया, दोस्तों ये बहुत unique जानकारी थी, और इस जानकारी को आपके साथ share करना बहुत जरूरी था, और सा technicality को समझना बहुत जरूरी है, उसी में समाधान है, उसी में रास्ता मिलेगा उसको quest कराने के, और कोसिस करें कि वो high court के जो खास power है 482 के तहत high court के पास inherent power है FIR को quest करने का, खत्म करने का, कुछ लोग पूछते हैं दोस्तों कि ये कैसे खत्म होगा, क्या high court ये कह देगी कि आप trial में जाओ, आप trial face करो, वहाँ खुद को निर्दोस साबित करो, दोस्तों ये कुछ बाते हैं, कुछ चीजे हैं, technicality हैं, जिसको follow करें, और उनको देखें, उनको observe करें, और आपको लगता है कि आपके case में पहली नजर में आप high court या supreme court को बिस्वास दिला सकते हो, कि ये जोटी F.I.R. है, ये tactics के रूप में उन्होंने फाइल की है, प्रेशर बनाने के लिए फाइल की है, ऐसी F.I.R. रद हो रही है, quest हो रही है